Tyre का रिसाइकलिंग business एक यूनिक बिजनेस है। इस बिजनेस की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, प्लांट इसके काफ़ी कम है। तो अगर आप जो है टायर रिसाइकलिंग का बिजनेस करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें आज आपको पूरा डिटेल से बताया जाएगा कि ये बिज़नेस आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, किस तरह से आप जो है ये प्लांट लगा सकते हैं, कौन कौन सी मशीनरी आपको लेनी होगी, मशीनरी कहाँ से लेनी होगी, क्या काम करना होगा, कौन कौन से प्रोडक्ट जो है इसमें बनेंगे, प्रोडक्ट आपको कहाँ पे सेल आउट करने होंगे, रॉ मटेरियल क्या होगा, रॉ मटेरियल कैसे मिलेगा, गवर्नमेंट इसमें जो है आपके लिए क्या सपोर्ट कर रही है, और इसी के साथ इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए किन किन लाइसेंस की ज़रूरत है, इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट की भी बात करेंगे। तो ये पूरा डिटेल जो है आज आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा। तो वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखिए ताकि आपको मिल सके Right information. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके ही चैनल Right information में। अगर आप कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं तो बिल्कुल राइट प्लेटफॉर्म पे आए हो। यहाँ पे हर रोज़ आपको नए बिजनेस बताए जाते हैं और उसकी पूरी डिटेल आपको दी जाती है ताकि आसानी से आप वो बिज़नेस स्टार्ट कर सकें। तो चैनल में ज़रूर विजिट करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हर रोज़ ऐसे वीडियोज़ आपको मिलते रहें। तो सबसे पहले इस बिज़नेस को समझ लिए। इस बिज़नेस में क्या होता है, जैसे कि टायर रिसाइकलिंग, यानी कि टायर को कुछ प्रोसेस से दोबारा से निकाला जाता है और उससे अलग अलग प्रोडक्ट बनाए जाते हैं और वो मार्केट में बेचे जाते हैं। तो इसमें आपके रॉ मटेरियल यानी कि पुराने टायर रहेंगे, चाहे वो किसी भी गाड़ी के हो, 3 व्हीलर हो, 4 व्हीलर हो, या फिर ट्रक हो, ट्रैक्टर हो, जो भी पुराने टायर हो वो इस प्रोसेस में जो है यूज़ होंगे और उनसे जो है अलग अलग प्रोडक्ट्स आपको बताए जाएंगे, क्या क्या प्रोडक्ट्स आप उनसे बना सकते हैं। तो वो प्रोडक्ट आप बना सकते हैं और उसको मार्केट में फिर बेच सकते हैं और एक अच्छा मुनाफा इस बिज़नेस में आप कमा सकते हैं। इस बिज़नेस के रिगार्डिंग मैं आपको बता दूं कि ये बिज़नेस जो है काफ़ी प्रॉफिटेबल बिजनेस एक माना जाता है अगर आप इसको सही तरह से स्टार्ट करते हैं। देखिए, कई लोग जो ये बिज़नेस है बिना परमिशन लिए जो है ये स्टार्ट करते हैं, बिना मशीनरी के ये बिज़नेस स्टार्ट कर लेते हैं, तो वो इलीगल है, काफ़ी बड़ी कार्रवाई हो सकती है। तो इस बिज़नेस को आप जो है बिल्कुल लीगल तरीके से करिए, थोड़ा पैसा इस बिज़नेस में लगाइए, तो फिर जो है आप इसमें अच्छा मुनाफा भी कमा पाएंगे और इस बिज़नेस को सही तरह से चला पाएंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए क्या क्या लीगल रिक्वायरमेंट्स आपको करनी होगी, यानी कि क्या क्या सर्टिफिकेट और एनओसी आपको लेनी होगी। तो देखिए, सबसे पहले इसमें जो आता है फैक्ट्री लाइसेंस आता है, क्योंकि फैक्ट्री की तरह आप ये बिज़नेस करते हैं, इसका प्लांट लगाते हैं, तो फैक्ट्री लाइसेंस के लिए आपको अप्लाई करना होगा। उसके बाद जो है इसमें लेबर भी काम करेगी, तो लेबर लाइसेंस भी आपको लेना होगा। छोटे लेवल पे ये प्लांट लगा रहे हैं, स्कीम का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो स्मॉल बिजनेस उद्योग में भी आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसी के साथ आपको जो है जीएसटी सर्टिफिकेट लेना होगा, यानी कि जीएसटी रजिस्ट्रेशन भी करवाना होगा अपनी फर्म का। और आपको जो है MOA यानी कि मेमोरेंडम ऑफ आर्टिकल आपके बिजनेस का बनवाना होगा। और इसी के साथ आपको कुछ डिपार्टमेंट से एनओसी भी लेनी होगी। एनओसी जो है इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपको जो है पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से आपको जो है इसमें एनओसी लेनी होगी।
सेकंड जो है आपको इसमें फायर एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट से भी एनओसी लेनी होगी। थर्ड जो है आपको बिजली विभाग से भी इसमें एनओसी लेनी होगी। और इसी के साथ अगर ये बिज़नेस जो है आप सिटी के नज़दीक कर रहे हैं, म्यूनसिपलिटी का एरिया आता है, तो वहाँ पे आपको म्यूनसिपलिटी का भी जो है एनओसी के लिए अप्लाई करना होगा, उसकी एनओसी भी आपकी लगेगी। और अगर आपका जो है टाउन एंड कंट्री प्लानिंग में वो एरिया आ रहा है तो आपको जो है वहाँ से भी एनओसी लेनी होगी। तो ये एनओसीज और ये सर्टिफिकेट है ये आराम से आपको मिल जाते हैं। अब जान लेते हैं इस बिज़नेस को करने के लिए आपके पास जो है कितनी स्पेस होनी चाहिए और लोकेशन आपकी कैसी होनी चाहिए। ये बिज़नेस मैं आपको बताऊंगा कि अलग अलग तरीके से अलग अलग इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग ये कर सकते हैं। फिर भी अगर ये छोटे लेवल पे आप बिज़नेस करते हैं तो आपके पास जो है 3000 स्क्वायर फीट से 4000 स्क्वायर फीट स्पेस होनी चाहिए। लोकेशन का इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। तो कोशिश आप यही करिए कि सिटी के नज़दीक हो, क्योंकि ट्रांसपोर्ट वगैरह का आपका जो है खर्चा बच जाए। और इसी के साथ स्पेस में जो है आपको स्टार्टिंग में अगर आप जो है लो इन्वेस्टमेंट में करना चाहते हैं तो आप सिर्फ चार दीवारी निकाल के शेड वगैरह लगा के ये बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। और धीरे धीरे इसको जैसे ही आपके बिजनेस में ग्रोथ हो तो उसको जो है फैक्ट्री टाइप में कन्वर्ट कर सकते हैं। और जो भी इसका रॉ मटेरियल रहेगा यानी कि टायर्स रहेंगे उसको आप ओपन में रख सकते हैं। तो अब इसके रॉ मटेरियल की बात कर लेते हैं, यानी कि ये टायर का बिजनेस है, जितने भी पुराने टायर्स रहेंगे उनसे ही आप ये बिज़नेस करेंगे तो रॉ मटेरियल इसमें जो है टायर रहेगा। तो देखिए टायर्स आप कहाँ कहाँ से ले सकते हैं। देखिए सिटी जहाँ पे भी आप ये ओपन करना चाहते हैं वहाँ पे काफ़ी सारे जो है टायर्स के डीलर्स होंगे, टायर्स के वर्कशॉप्स होंगे, गाड़ियों की वर्कशॉप्स होंगी। और इसी के साथ इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट है इसके काफ़ी ज़्यादा सप्लायर्स रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं स्क्रैप का काम करते हैं उनके पास आपको टायर्स मिल जाते हैं। और स्पेशली काफ़ी लोग जो है स्पेशल इसी का काम भी करते हैं, वो आपको पता करना होगा। तो अब जानते हैं कि इसमें आप जो है क्या क्या प्रोडक्ट बना सकते हैं। तो इसमें सबसे पहला प्रोडक्ट जो है आपका कार्बन ब्लैक पाउडर रहेगा। तो ये जो कार्बन ब्लैक पाउडर है कहाँ कहाँ बेच सकते हैं। देखिए हाईवे की जितनी भी कंपनीज़ हैं जो हाईवे में मटेरियल यूज़ होता है उनको आप ये बेच सकते हैं। जितनी भी टायर कंपनीज़ हैं वो ये प्रोडक्ट खरीदती है क्योंकि इसी से ही दोबारा से न्यू टायर्स बनते हैं। जितनी भी शूज़ की कंपनीज़ हैं आप उनको भी ये प्रोडक्ट बेच सकते हैं। और भी काफ़ी इंडस्ट्री है जहाँ पे ये कार्बन ब्लैक पाउडर आप जो है बेच सकते हैं। सेकंड प्रोडक्ट इसमें निकलता है स्टील का वायर। स्टील वायर यानी कि हर टायर के अंदर जो है स्टील का वायर होता है, वो भी एक अच्छे खासे रेट पे बिकता है। तो स्टील का वायर भी एक प्रोडक्ट इसमें रहेगा। वो जो है आप किसी भी स्टील की कंपनी है, स्टील का प्लांट, वहाँ पे जो है आप उसको सेल आउट कर सकते हैं। इसी के साथ रबड़ रहेगा, यानी कि जितने भी टायर्स रहेंगे उनके आप टुकड़े करके भी कंपनीज को बेच सकते हैं। लास्ट इसमें रहेगा पायरोलाइसिस ऑयल, इससे बनता है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, उसमें भी एक अच्छा खासा मुनाफा रहता है। उसको भी आप जो है कई इंडस्ट्री में बेच सकते हैं, जैसा कि जितनी भी सीमेंट की कंपनीज़ हैं वो ऑयल वो परचेज़ करती है, सभी सीमेंट कंपनी में इसकी काफ़ी डिमांड रहती है। ग्लास के जितने भी प्लांट रहते हैं वो उसको परचेज़ करते हैं। ईंटों के भट्टे रहते हैं, ईंटों की फैक्ट्रीज रहती है, वो उसको परचेज़ करते हैं। और इसी के साथ स्टील के प्लांट रहते हैं वो भी इसको जो है परचेज़ करते हैं। तो वो इसके अलावा भी काफ़ी सारे बायर्स रहते हैं। तो देखिए इतने सारे प्रोडक्ट जो है आप इसमें बना सकते हैं।
तो अब बात कर लेते हैं ये प्लांट लगाने के लिए कौन कौन सी मशीनरी जो है आपको लेनी होगी। देखिए, इसमें सबसे पहले जो मशीनरी आएगी रिंग कटर मशीनरी रहेगी, यानी कि जितने भी टायर्स रहेंगे उनके रिंग यानी कि बाहर के साइड के जो भी एरिया रहता है उसको उससे कट किया जाएगा। सेकंड इसमें जो है स्ट्रिप कटर आएगा, यानी कि उसको स्ट्रिप में कटा जाएगा ताकि उसके बाद में टुकड़े किए जा सकें। उसके बाद आएगा स्टील सेपरेटर, यानी कि स्टील सेपरेटर से क्या रहेगा कि टायर के अंदर जितना भी स्टील रहेगा उसको जो है अलग किया जाएगा। उसके बाद आपको लेनी होगी टायर स्लाइस कटर, यानी कि जितने भी आपने टायर के स्ट्रिप्स बनाए हैं उनको छोटे छोटे टुकड़ों में काटा जाएगा, उसके लिए ये मशीनरी काम आएगी। और लास्ट में आएगी रबड़ पाउडर मशीन। मगर अगर आप पायरोलाइसिस ऑयल भी बनाना चाहते हैं तो इसके लिए एक्स्ट्रा आपको एक मशीन लेनी होगी, जिसमें क्या रहेगा उसमें फिर आपको अलग से ज़्यादा मशीन उसमें नहीं लेनी होगी। उसी मशीन में, एक ही मशीन में आप जो है पूरे टायर डाल देंगे, ऑटोमेटिक मशीन वो रहती है, उसमें जो है स्टील के टायर जो है अलग हो जाएंगे, कार्बन अलग हो जाएगा और उसको जो है एक टेम्परेचर पे बॉईल किया जाता है, जिससे कि है आप जो ऑयल बना सकते हैं। तो ये दो तरह से प्लांट लगा सकते हैं। छोटी इन्वेस्टमेंट में अगर आप करना चाहते हैं तो जो मैंने सेमी ऑटोमेटिक मशीन्स आपको बताई वो ले सकते हैं। इसमें ऑटोमेटिक मशीन भी आती है। अगर पूरा प्रोजेक्ट आप लगाना चाहते हैं तो दोनों प्रोजेक्ट की आप ऑटोमेटिक मशीन ले सकते हैं, और या फिर आप जो है सेमी ऑटोमेटिक इसकी मशीन्स ले सकते हैं। तो अब मशीनरी की कॉस्ट की भी बात कर लेते हैं। देखिए, अगर आप ये सेमी ऑटोमेटिक मशीन जो है लेके आते हैं, छोटा प्लांट लगाना चाहते हैं तो 10 से 12 लाख रुपए में आपकी सारी मशीन आ जाती है। इसी के साथ अगर आप ये ऑटोमेटिक मशीनरी लगाना चाहते हैं तो फिर जो है आपका 15 से 20 लाख रुपए के बीच जो है मशीनरी आएगी, यानी कि छोटा प्लांट आप उसमें लगा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं ये मशीनरी आपको लेनी कहाँ से होगी। देखिए, ये जो है इसके काफ़ी सारे मैन्युफैक्चरर्स हैं। इंडिया मार्ट की साइट पे आप जा सकते हैं या फिर जस्ट डायल पे डायरेक्ट आप कॉल करके मैन्युफैक्चरर जो है इस मशीन के नंबर ले सकते हैं, उनके प्लांट पे जाके विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कितना बड़ा प्लांट आप लगाना चाहते हैं। अब प्रॉफिट जान लेते हैं कि इसमें प्रॉफिट कैसे होता है। देखिए, ये जो है बिजनेस जो है डिपेंड करता है कि कितना रॉ मटेरियल आप अरेंज कर पा रहे हैं, कितनी ज़्यादा कंपनीज। देखिए, जितनी भी मैंने कंपनीज बताई उनके साथ भी आपको टाई अप करना होता है, कितना प्रोडक्ट जो आप बेच पा रहे हैं, डायरेक्ट इसके सप्लायर भी रहते हैं उनको भी आप बेच सकते हैं। उनको अगर आप डायरेक्ट बेचेंगे तो आपको जो है कम मार्जिन मिलेगा। अगर डायरेक्ट कंपनी के साथ टाई अप करेंगे तो उसमें एक आपको अच्छा खासा मार्जिन मिलेगा। तो इसको मैं बिल्कुल सिंपल आपको मैं बता देता हूँ कि अगर आप जो है इसमें काम करते हैं तो आप इसमें समझ सकते हैं जितनी भी आप जो है रॉ मटेरियल लगाएंगे उसका आपको 20% तक जो है बेनिफिट रहेगा। सपोज जो है आप डेली का 1 टन का प्रोडक्शन करते हैं, यानी कि 10,000 रुपये जो है आप लगाते हैं, उसका रॉ मटेरियल लेके आते हैं, तो इसका 20% हुआ 2,000 रुपये आप डेली का कमा सकते हैं, यानी कि पूरे एक्सपेंस वगैरह निकाल के। क्योंकि इसमें से जो जैसे कि स्टील निकलेगा वो 15 से 20% रहता है। उसका रेट जो है 17 से 18 रुपये 20 रुपये रहता है। वो डिपेंड करता है कि किस सप्लायर को बेच रहे हैं। कार्बन का रेट भी इसमें अच्छा रहता है, 15 से 16 रुपये कार्बन का रेट रहता है। और जो अगर आप ऑयल भी इसमें लगाते हो तो उसमें और भी ज़्यादा आपको प्रॉफिट होता है, उसका एक अच्छा खासा रेट आपको मिलता है। तो देखिए, इसमें जितनी ज़्यादा कैपिटल आप लगाएंगे, जितने ज़्यादा सप्लायर से आप टाई अप कर पाएंगे, जितना ज़्यादा रॉ मटेरियल अरेंज कर पाएंगे और डेली का जितना ज़्यादा आपका प्रोडक्शन होगा और उसको आप मार्केट में जो है सेल आउट कर पाएंगे, तो मिनिमम आप 20% कमा सकते हैं और इससे ज़्यादा भी आप कमा सकते हैं। तो ऑन एन एवरेज आपका इतना रहेगा। अगर आप डेली का 20,000 का टायर जो रॉ मटेरियल यूज़ करके करते हैं तो आपका उसमें 4,000 बेनिफिट हो जाएगा। 40,000 करेंगे तो उसमें डेली का आपका 8,000 हो जाएगा। यानी कि जितने बड़े प्लांट आप लगाएंगे, जितना बड़ा आप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाएंगे, उतना ज़्यादा प्रॉफिट आप इसमें कमा सकते हैं। देखिए, अब इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं कि टोटल इन्वेस्टमेंट आपका इसमें कितना जाएगा। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, ये जो है आपका मशीनरी पे डिपेंड है कितना बड़ा प्लांट आप लगाना चाहते हैं। अगर छोटे लेवल पे आप इस बिज़नेस को करना चाहते हैं तो 10 से 12 लाख रुपए की आपकी मशीनरी आएगी। 2 से 3 लाख रुपए जो है आपको कंस्ट्रक्शन वहाँ पे करनी होगी और इसी के साथ आपको जो है रॉ मटेरियल भी रखना होगा। रॉ मटेरियल का भी आपका पैसा रहेगा, यानी कि वर्किंग कैपिटल का एक्सपेंस, यानी कि जो लेबर वगैरह रखेंगे उनकी सैलरी वगैरह आपको देनी होगी, लाइट बिल देना होगा। तो आप ये समझ के चलिए, अगर आप ये बिज़नेस छोटे लेवल पे स्टार्ट करते हैं तो 18 से 20 लाख रुपए मिनिमम आपके पास होना चाहिए, ताकि सही से आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकें। इससे बड़ा चाहें आप जितना बड़ा प्लांट लगा सकते हैं। इसके बाद अगर आप ऑटोमेटिक मशीन लेके आते हैं तो आप ये 30 से 35 लाख रुपए में कर सकते हैं। तो देखिए, इस चीज़ का भी आप इसमें ध्यान रखिए कि प्लांट को स्टार्ट करने से पहले देख लीजिए कि कितने पहले से सप्लायर हैं, कितने प्लांट पहले आपके एरिया में चल रहे हैं और कितना जो है आप रॉ मटेरियल इसके लिए अरेंज कर सकते हैं और कितना जो है आप उसको बेच सकते हैं। क्योंकि ये प्लांट स्टार्ट करने से पहले आपको जो भी मैंने कंपनीज बताई उन कंपनीज से आपको पहले मिलना होगा। कुछ कंपनीज जो है आपके प्लांट से आके भी लेके जाती है, सप्लायर भी आपके प्लांट से आके लेके जाते हैं, मगर उसमें मार्जिन आपका कम रहता है। अगर आप वहाँ तक पहुँचाते हैं तो उसमें जो है आपको ज़्यादा मार्जिन मिलता है। और इसी के साथ जो रॉ मटेरियल आप लेते हैं वो अगर आप लोकल ख़रीदते हैं तो उसमें भी आप डायरेक्ट बात कर सकते हैं, कुछ लोग आपको प्लांट तक पहुंचा देंगे, या फिर आपको जो है वीकली आप गाड़ी निकाल सकते हैं, हफ्ते में 2 बार गाड़ी निकाल सकते हैं, जितने भी टायर है उनको कलेक्ट कर सकते हैं। तो इन चीज़ों पे जो है ये बिज़नेस डिपेंड करता है। तो अब लोन एंड सब्सिडी के बारे में भी जान लेते हैं। देखिए, अगर आप इस बिज़नेस को स्मॉल बिज़नेस में स्टार्ट करते हैं, 25 लाख रुपए तक, यानी कि 20 से 25 लाख रुपए तक स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आप जो है इसमें प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है, उस रिसाइकलिंग का ये जो है प्रोजेक्ट दिखा के आप जो है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसमें जो है अगर आप SC ST category से हैं तो आपको 35% तक सब्सिडी मिलती है और 90% तक आपका जो है इसमें लोन हो जाता है। इसी के साथ अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपका जो है 15 से लेके 25% तक आपको इसमें सब्सिडी मिल सकती है और 90% तक आपका लोन हो जाएगा। 10% आपको जो है खुद से इसमें लगानी होगी। तो देखिए, इसमें जो है खुद से आप ये पूंजी लगा के स्टार्ट कर सकते हैं और अगर आप लोन के प्रोसेस के थ्रू जाते हैं, सब्सिडी लेना चाहते हैं, तो आपको इस प्रोग्राम में जो है अप्लाई करना होगा। इसमें कैसे अप्लाई करें उसका मैं डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यानी कि PMEGP में लोन आप कैसे ले सकते हैं, कैसे अप्लाई कर सकते हैं, उसका डिटेल वीडियो है, वो आप देख सकते हैं। किस तरह से आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट वगैरह बनानी होगी, कहाँ पे सबमिट करनी होगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो, पूरी डिटेल आपको समझ आ गई हो, तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। इसी के साथ कोई ऐसा बिजनेस करना चाहते हैं जिसकी पूरी डिटेल आपको नहीं मिल पा रही है, वो भी आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। Take care, bye bye.